Hello everyone, this Sachin Rana here, welcome to my new video. इस वाले वीडियो में हम लोग करने वाले हैं heat of combustion in alkanes, alkenes, alkynes, cycloalkane and cycloalkynes. ठीक है, तो इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है ये। स्टार्ट करने से पहले आप सोच रहे होंगे भाई सडनली क्या हो गया, कैसे इस वाली टी शर्ट में आ गए। तो इस वाली टी शर्ट के पीछे एक स्पेशल स्टोरी है। ये मुझे गिफ्ट में मिली थी एंड तब ये मुझे फिट नहीं होती थी, ठीक है, लेकिन अब फिट होने लग पड़ी है बिकॉज अब हम थोड़ा बहुत पहले से पतले हो रहे हैं। अभी भी मिशन चल ही रहा है, देख सकते हो कट्स वट्स आने लग पड़े थोड़े से, अभी चल ही रहा है मिशन, ठीक है, अभी तक हम उस पे पूरा नहीं हुए हैं, लेकिन ट्राई तो यही रहेगा कि इसको भी पूरा कर लें, ठीक है। तो वही है, ठीक है, मेहनत करते रहो, हर फील्ड में मेहनत करनी पड़ती है, चाहे वो कोई भी क्यों ना हो। तो Heat of Combustion के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। बहुत ही सिंपल टॉपिक ये रहेगा, ठीक है, कोई भी डिफिकल्टी नहीं है, लेक्चर भी छोटा रहने वाला है, पहले की तरह वन एंड हाफ आवर का लेक्चर नहीं रहेगा, ठीक है। सबसे अगर मैं Heat of Combustion की बात करता हूँ तो उसका मतलब क्या होता है। अगर मैं organic chemistry की बात करूँ, ठीक है, तो वहाँ पे अगर मैं कोई भी हाइड्रोकार्बन लेता हूँ, हाइड्रोकार्बन बोलने का मतलब क्या होता है, हाइड्रोकार्बन मतलब फॉर एग्जांपल आपने ले लिया alkane, alkene, alkyne, cycloalkane, cycloalkynes, ये सब इसके अंदर आते हैं। तो अगर मैं एक मोल हाइड्रोकार्बन लेता हूँ एंड उसको मैं ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न करता हूं, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Heat of Combustion. क्या बोलते हैं? Heat of Combustion. अगर मैं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में आपको बताना चाहूँ, ये तो हो गई भाई लैंग्वेज वाली बात। फॉर एग्जांपल आपने जो कोल है, कोल मतलब कोयला जो होता है, कोल, उसको लिया, उसको बर्न किया, तो उसको बर्न करने से क्या होगा, कुछ heat निकलेगी ना, ठीक है, बस उसी heat को हम बोल देते हैं Heat of Combustion. अगर मैं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में समझाना चाहूँ आपको फीलिंग दिलवाने के लिए, अगर एक चीज़ समझना यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से, ठीक है, फील दिलवाने के लिए एक चीज़ समझना यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से, क्या Heat of Combustion हमारे पास एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस होगा या नहीं होगा? बिल्कुल, ये अपन के पास एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस होने वाला है। आप बोलोगे भाई कैसे एक्सोथर्मिक प्रोसेस होने वाला है, उसके पीछे बहुत सिंपल सा लॉजिक है, बिकॉज लिटरली ये heat सिस्टम से निकल रही है, इसीलिए Heat of Combustion हमारे पास एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस होने वाला है, ठीक है। आपने बर्न किया फॉर एग्जांपल किसी चीज़ को, सिस्टम से heat निकलेगी, उसी heat को हम Heat of Combustion बोल रहे हैं organic के पॉइंट ऑफ व्यू से। फॉर एग्जांपल मैंने एक हाइड्रोकार्बन ले लिया, that is C X H Y, C X H Y. अगर मैं इसको ओ टू की प्रेजेंस में बर्न करता हूं तो क्या हो जाएगा, हमारे पास सी ओ टू निकलेगा एंड साथ में वाटर आएगा। तो सी ओ टू प्लस वाटर, ये तो आप मेरे हिसाब से शायद क्लास टेन से देखते आ ही रहे हो ये चीज़ें, ठीक है। अब बैलेंस कर लेते हैं, तो यहाँ पे एक्स कार्बन्स हैं, यहाँ पे भी एक्स सी ओ टू हो जाएगा, यहाँ पे वाई हाइड्रोजन्स हैं, यहाँ पे टू है पहले से तो कितना होना चाहिए, y बाई टू, तो y by two into two कितना हो जाएगा, y हो जाएगा। कुछ लोग इसको भी याद करने लगे होते हैं कि कैसे वैल्यूज आ रही है, अरे भाई दिमाग लगाओ ना, मैथ्स है। अच्छा, ऑक्सीजन यहाँ पे कितना हो रहा है, right hand side two x plus y by two, तो लेफ्ट हैंड साइड कितना हो जाएगा, डिवाइड बाई टू करना पड़ेगा बिकॉज पहले से यहाँ पे आपके पास टू लगा हुआ है, तो x plus y by four. तो इस प्रकार से Heat of Combustion की इक्वेशन लिखी जाती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं एक छोटा सा दिखाना चाहूँ आपको, फॉर एग्जांपल हम लोगों ने मीथेन ले लिया, तो मीथेन क्या होता है, सी एच फोर होता है। तो अगर मैं सी एच फोर को बर्न कर रहा हूँ ओ टू की प्रेजेंस में, तो क्या हो जाएगा, तो सी ओ टू निकल जाएगा एंड साथ में एच टू ओ बन जाएगा, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे एक कार्बन, तो मेरे भाई एक कार्बन बैलेंस्ड है, हाइड्रोजन चार है, हाइड्रोजन दो है, इसलिए हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो टू इंटू टू फोर बन गया। ऑक्सीजन कितने हैं, टू यहाँ पे, टू यहाँ पे, फोर हो गए, तो यहाँ पे टू पहले से है तो टू से मल्टीप्लाई कर दिया। लो भाई, ठीक है, इसको भी लोग याद कर रहे होते हैं वैल्यू डाल डाल के, ठीक है, ऐसा नहीं होता, दिमाग लगाइए, आंसर लाइए। तो इस प्रकार से इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Heat of Combustion. क्या बोलते हैं भाई साहब, Heat of Combustion, ठीक है। अब एक चीज लॉजिकली समझो, पहले तो लिख लो इसको पॉज करके। हाँ, जो हमारी चीज है लॉजिकली समझाने के लिए वो क्या है, जैसे फॉर एग्जाम्पल, बिल्कुल ध्यान से समझना, ठीक है, सिंपल लैंग्वेज में, मैंने मीथेन लिया तो हमारे पास कुछ एक सी ओ टू आ रहा है। अगर मैं इधर ही फॉर एग्जाम्पल इथेन लेता, इथेन लीजिए, तो इथेन लेने से क्या हो जाएगा, सी ओ टू तो निकलेगा एंड वाटर भी बनेगा। अच्छा, यहाँ पे टू है कार्बन तो टू से मल्टीप्लाई कर दिया, सिक्स हाइड्रोजन टू है तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, ऑक्सीजन है फोर प्लस थ्री सेवन, बस सेवन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दिया। तो आपको क्या दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे जो सी ओ टू है वो टू मोल्स है। अब ली चैटलियर प्रिंसिपल को याद करिए, किसको याद करिए, ली चैटलियर प्रिंसिपल को याद करिए। और ली चैटलियर प्रिंसिपल क्या बोलता है कि अगर अपन के पास जो सी ओ टू है, मतलब वो एक गैस है, एंड किसी भी सिस्टम से अगर गैस एस्केप कर रही हो तो वो रिएक्शन फॉरवर्ड की तरफ जाने लग पड़ता है। इसके पीछे का लॉजिक क्या होता है, लॉजिक बहुत सिंपल है ना, ठीक है। अगर सिस्टम से गैस एस्केप कर गई तो रिवर्सिबल रिएक्शन हो ही नहीं पाएगा, बिकॉज वाटर अकेले थोड़ी reverse कर पाएगा। इसी को हम ली चैटलियर प्रिंसिपल बोल देते हैं। तो जब सिस्टम से ज़्यादा गैस एस्केप कर रही होगी, जैसे यहाँ पे टू यहाँ पे वन, तो ये वाला रिएक्शन जो है वो इरिवर्सिबल बनने लग पड़ेंगे। बस इसी को हम organic में क्या बोल देते हैं, देखो जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे एक्स होगा ना, मतलब अगर मैं नंबर ऑफ कार्बन्स बढ़ा दूं।
अगर मैं नंबर ऑफ कार्बन्स बढ़ा दूं तो यहाँ पे भी एक्स बढ़ेगा, यहाँ पे भी एक्स बढ़ेगा, बस ली चैटलियर लग जाएगा। तो जितना ज़्यादा CO2 system से एस्केप करेगा उतना ज़्यादा रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। बस इसी को organic में हम क्या बोल देते हैं कि Heat of Combustion, लिख लीजिए Heat of Combustion, हर चीज़ मैथ्स है, हर चीज़ दिमाग है, दिमाग लगाइए, ठीक है, is directly proportional to number of carbons. देखो ये तक भी मैंने आपके सामने प्रूव कर दिया, ये तक भी मैंने आपके सामने प्रूव। तो Heat of Combustion is directly proportional to the number of carbons, number of carbons. अब इसी चीज़ को मैं क्लास के अंदर कैसे समझाता हूँ, जो हमारे पुराने स्टूडेंट्स होंगे उनको पता ही होगा, ठीक है, कि जैसे 100 ग्राम कोल, 200 ग्राम कोल, 100 ग्राम को heat करोगे एंड 200 ग्राम को heat करोगे तो 200 ग्राम से ज़्यादा heat निकलेगी। बस वही चीज़ मैंने यहाँ पे आपको बता दी, ठीक है। अब आइए सेकंड चीज़ को समझते हैं। सेकंड चीज़ लिखना मत, पहले सोचिए। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक डिब्बा लिया, उसमें मैंने कोल भर दिया, एंड मैंने एक और डिब्बा लिया, उसमें मैंने पेट्रोल भर दिया, ठीक है। Please do not try this at home, obviously disclaimer देना पड़ता है। ये है आपके पास, इसको मैंने heat कर दिया एंड इसको भी heat कर दिया, तो कहाँ पे आपके पास ज़्यादा एक्सप्लोसिव रिएक्शन होगा? ऑब्वियसली यहाँ पे होगा, ठीक है, कोई दो राय नहीं है इसमें। तो जो पेट्रोल है वहाँ पे ज़्यादा एक्सप्लोसिव रिएक्शन हो रहा होगा कोल से। इसका मतलब क्या है कि कौन सा कंपाउंड ज़्यादा स्टेबल हो रहा होगा कोल एंड पेट्रोल से, या कोल, अ, पेपर वर्सेस पेट्रोल, कुछ भी ले सकते हो आप समझने के लिए। तो stability कोल की ज़्यादा हो जाएगी पेट्रोल से। क्या हम यही चीज़ पढ़ते नहीं आ रहे हैं डे वन से? जो रिएक्टिविटी है वो stability के इनवर्स हो जाती है जनरली, ठीक है। तो सेकेंड पॉइंट क्या बन जाएगा कि जो Heat of Combustion है, जो Heat of Combustion है, कहाँ पे ज़्यादा heat निकल रही होगी? पेट्रोल में ज़्यादा heat निकल रही होगी because उसकी रिएक्टिविटी ज़्यादा है, stability कम है, is inversely proportional to stability. लो भाई ये भी derived, Heat of Combustion is inversely proportional to <clears throat> stability, inversely proportional to stability, ठीक है, लिख लीजिए। बस यही दो फैक्टर्स होते हैं जिनके ऊपर Heat of Combustion depend करता है, जिसके ऊपर Heat of Combustion depend करता है, ठीक है।
पॉज करके लिख लिया होगा, आगे चलते हैं। अब ऑब्वियसली डाउट आता है, ठीक है, कहाँ पे डाउट आता है देखिए बिल्कुल ध्यान से, एक मजेदार क्वेश्चन के साथ मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। क्वेश्चन की हेडिंग ये है, compare the heat of combustion in the following organic compounds. Three membered ring, four membered ring, five membered ring, six membered ring. ठीक है, तो मैं पहले ही क्वेश्चन में आपकी वो कंफ्यूजन क्लियर कर दूँगा। अच्छा, अगर मैं stability की बात करूँ तो stability का ऑर्डर क्या होना चाहिए यहाँ पे? Obviously D C B A. हजार बार बता चुका हूँ, एक बार मैं यहाँ पे प्रॉपरली आपको दिखा भी देता हूँ, बिल्कुल ध्यान से देखना। फॉर एग्जाम्पल मेरे भाई, ये हमारे पास एक सिग्मा बॉन्ड है, ठीक है, सिग्मा बॉन्ड, और ये हमारे पास एक थ्री मेंबर्ड रिंग है। देखिए ध्यान से, थ्री मेंबर्ड रिंग दिखाई दे रही है, ये नॉर्मल सिग्मा बॉन्ड है। थ्री मेंबर्ड रिंग में सिग्मा बॉन्ड देखिए, देखो कितना ज़्यादा बेंट है, देखो कितना ज़्यादा बेंट है, कितनी ज़्यादा बेंडिंग हो रही है। आया समझ या नहीं आया? देखो नॉर्मल सिग्मा बॉन्ड सीधा होना चाहिए था, थ्री मेंबर्ड में रिंग है। अब इसको अपनी एल्बो कंसीडर करो, तो जो आपकी एल्बो है ऐसा रहना चाहती है, लेकिन मैंने उसको ज़बरदस्ती ऐसे करके रख दिया है हमेशा के लिए, तो ऑब्वियस सी बात है वो चीज़ अनस्टेबल हो जाएगी। सिमिलरली अगर मैं बड़ी रिंग लेता हूँ जैसे फाइव सिक्स एक्सेट्रा, तो वहाँ पे देखिए ये सिग्मा बॉन्ड है, नॉर्मल सिग्मा बॉन्ड देखिए, आया समझ क्या चल रहा है? तो यहाँ पे कोई भी बेंडिंग नहीं हो रही है, तो सिंस कोई भी बेंडिंग नहीं हो रही है इसलिए वहाँ पे आपके पास कोई भी अनस्टेबिलिटी नहीं होगी। तो इसका मतलब अगर मैं stability की बात करूँ तो वो बन जाना चाहिए D C B and A. अगर मेरे भाई मैं यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन्स की बात करूँ, जो हमारे पास भी था ना नंबर ऑफ कार्बन्स, ठीक है, आँख बंद करके सही आंसर आना चाहिए डी सी बी ए। तो अगर मैं इसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ तो heat of combustion is inversely proportional to the stability derived on the previous page, तो वो बन जाना चाहिए था A B C D. And यहाँ पे भाई साहब heat of combustion is directly proportional to number of carbons, तो यहाँ पे बन जाना चाहिए था डी सी बी ए। ठीक है, तो मैंने आपको पहले क्वेश्चन में अटका दिया यहाँ पे समझाने के लिए कि फिर कैसे सोचें। तो जब भी, जब भी आपके पास stability and number of carbons में कंपटीशन हो जाए, मतलब जो हमने प्रीवियस पेज पे दो फैक्टर्स लिखे हैं उनसे डिफरेंट रिजल्ट्स आए, तो क्या डोमिनेट करेगा? नंबर ऑफ कार्बन्स डोमिनेट करेगा। अब बोलोगे ये कैसे आया, वो भी समझा दीजिए। समझाने का कोई रीजन ही नहीं है। ली चैटलियर्स प्रिंसिपल, ली चैटलियर्स प्रिंसिपल, ठीक है। तो ली चैटलियर्स प्रिंसिपल क्या बोलता है, जो मैंने आपको पिछले पेज पे बताया था ना कि नंबर ऑफ कार्बन्स आप बढ़ाओगे तो गैस भी बढ़ जाएगा, तो फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट आपके पास बढ़ जाएगा बिकॉज प्रोडक्ट्स भी आपके पास बढ़ रहे हैं। बस यही चीज़ यहाँ पे भी यूज़ हो रही है, ठीक है, आ गया समझ। तो जब भी दोनों के बीच में क्लैश हो रहा होगा हम नंबर ऑफ कार्बन्स वाले को ज़्यादा प्रायोरिटी देने वाले हैं, एज सिंपल एज दैट, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आइए नंबर बी करिए ट्राई। फॉर एग्जाम्पल आपको दिया गया है ethane, propane, butane and pentane. तो यहाँ पे आपके पास क्या ऑर्डर हो जाना चाहिए? ऑब्वियसली वेरी सिंपल ऑर्डर ये हो जाना चाहिए। किसका ऑर्डर पूछा जा रहा है? Heat of Combustion का ऑर्डर पूछा जा रहा है, ठीक है, यही क्वेश्चन रहेगा। Heat of Combustion का ऑर्डर पूछा जा रहा है। अच्छा, मैं यहाँ पे एक और लॉजिक आपको समझाना चाहता हूँ जो Heat of Combustion के टाइम पे आप यूज कर सकते हैं, बिल्कुल ध्यान से देखिए। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने ऊपर से एक टॉर्च ले ली, टॉर्च, ठीक है, टॉर्च, एंड मैंने इसके ऊपर लाइट फेंकी। जैसे फॉर एग्जांपल आप स्फेयर लेते हो ना, स्फेयर, स्फेयर के ऊपर लाइट फेंकोगे तो दीवार के ऊपर क्या बन जाएगा, two D projection is the circle, ठीक है, क्यूबॉइड की प्रोजेक्शन बन जाएगी रेक्टेंगल, क्यूब की बन जाएगी स्क्वायर। सिमिलरली मैं एक थ्री डायमेंशनल मॉलिक्यूल लेना चाह रहा हूँ, उसकी मैं प्रोजेक्शन ले रहा हूँ, तो इसकी प्रोजेक्शन क्या बन जाएगी, एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगी, है ना, ऊपर से टॉर्च मारोगे तो नीचे एक लाइन बन जाएगी। सिमिलरली फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस मॉलिक्यूल के ऊपर टॉर्च लेता हूं तो इस मॉलिक्यूल के ऊपर क्या बनेगा, टॉर्च लेने के बाद वंस अगेन स्ट्रेट लाइन बनेगी। लेकिन मैं क्या दिखाना चाह रहा हूं कि जो यहाँ पे लाइन बनने वाली है वो इसकी लाइन से छोटी होगी। आया समझ? मतलब इसका जो सरफेस एरिया है क्या वो ये ऑर्डर फॉलो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसको हम बोल देते हैं सरफेस एरिया। आप बोलोगे एरिया क्यों भाई, वॉल्यूम की प्रोजेक्शन लोगे तो एरिया आएगा ना। एंथ डायमेंशन की एन माइनस वन डायमेंशन प्रोजेक्शन बनती है, ठीक है, जैसे वो पता है ना आपको फोर डी की प्रोजेक्शन थ्री डी बनती है, टेसरैक्ट जो होता है, ठीक है, हाइपर क्यूब बोल सकते हो उसको, हाइपर स्फेयर्स एक्सेट्रा। ओके, तो सरफेस एरिया ये बन के आ जाएगा। आप बोलोगे ये क्यों बता रहे हो, बस यही बात है कि अगर सरफेस एरिया बढ़ जाएगा, ये एक और लॉजिक है जिसके द्वारा आप नंबर ऑफ कार्बन्स वाली चीज़ को समझ सकते हो, तो वहाँ पे Heat of Combustion भी बढ़ जाएगा, ठीक है। दो कोल के पीसेस रखे हैं, पाँच कोल के पीसेस रखे हैं, पाँच कोल को जलाने से ज़्यादा heat आएगी, भाई कॉमन सेंस है। बस वही चीज़ यहाँ पे भी रिपीट हो रही है। ठीक है, आगे समझ। आइए नंबर सी के ऊपर। तो थ्योरेटिकली अगर मैं बात करूँ तो बस दो ही फंडे हैं, थ्योरी इतनी सी ही है, ठीक है, लेकिन इसका जो एक्सटेंशन है वो अच्छी तरह बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये मॉलिक्यूल लिया, ध्यान से देखना बिल्कुल। फॉर एग्जाम्पल ये मॉलिक्यूल लिया एंड ये मॉलिक्यूल, सेम क्वेश्चन है, Heat of Combustion कंपेयर करिए। तो जहाँ यहाँ पे तो हमें डायरेक्टली दिख रहा है कि जो नंबर ऑफ कार्बन्स हैं वहाँ से डिफरेंस आ जाएगा, इसलिए ये आंसर हमारे पास बन के आ जाएगा। पॉज करके इसको लिख लीजिए, ठीक है। नंबर ऑफ कार्बन्स के द्वारा Heat of Combustion डिराइव हो गया। नंबर डी के ऊपर आइए फिर, नंबर डी फॉर एग्जाम्पल मेरे भाई आपको दिया गया है ये मॉलिक्यूल, फॉर एग्जाम्पल ये मॉलिक्यूल, फॉर एग्जाम्पल ये मॉलिक्यूल। हमसे बोला गया Heat of Combustion कंपेयर करिए, कोई कुछ नहीं देखना है, नंबर ऑफ कार्बन्स दिख रहे हैं, सीधा आंसर मारिए। तो सी ए बी, ऐसे मत देखो कि भाई यहाँ पे तो रिंग है, यहाँ पे stability फोर मेंबर्ड है ना, ठीक है। Number of carbons directly proportional है, बिकॉज वहाँ पे आपके पास मैंने आपको दिखाया था पेज नंबर वन के ऊपर कि कैसे ली चैटलियर प्रिंसिपल के ऊपर डिपेंडेंट हो रहा है। ओके, अगले क्वेश्चन पे आइए फिर। नंबर ई करिए ट्राई। फॉर एग्जाम्पल आपको दिया गया है ये मॉलिक्यूल, अब तो मेरे हिसाब से ये आँख बंद करके आने चाहिए इस वाले क्वेश्चन का आंसर। ये मॉलिक्यूल दिया गया है, फॉर एग्जाम्पल ये मॉलिक्यूल दिया गया, हमसे बोला गया है Heat of Combustion कंपेयर कर लीजिए। तो यहाँ पे आपके पास है फाइव कार्बन्स, इस वाले में आपके पास है ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन कार्बन्स, इस वाले में आपके पास है सिक्स एट, है ना, एट कार्बन्स। तो Heat of Combustion क्या बन जाएगा, B C and A, B and A. लिख लीजिए भाई साहब पॉज कर, लिख लीजिए पॉज करके, ठीक है। अब आइए नंबर एफ के ऊपर, अब थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाते हैं। नंबर एफ फॉर एग्जांपल आपको दिया गया है N butane and two methyl propane, N butane and two methyl propane, दोनों में नंबर ऑफ कार्बन्स सेम है, नंबर ऑफ कार्बन्स सेम है, तो फिर क्या डिफरेंशिएटिंग फैक्टर बनेगा, stability बनेगा, ठीक है। तो अगर मैं ऊपर से, ऊपर से टॉर्च फेंकूं तो हमें कितना लंबा प्रोजेक्शन मिलेगा, चार कार्बन्स लंबा प्रोजेक्शन मिल जाएगा, चार कार्बन्स लंबा प्रोजेक्शन मतलब सरफेस एरिया मिल जाएगा। सिमिलरली अगर मैं इस मॉलिक्यूल के ऊपर टॉर्च फेंकूं, ध्यान से देखिए ऐसे बैठा हुआ है ये, ऐसे करके, ऐसे। जब मैं प्रोजेक्शन फेंकूँगा तो कितना आएगा, देखो ध्यान से, आया समझ, इस प्रकार से होगा ना। तो यहाँ पे अपन के पास तीन कार्बन का प्रोजेक्शन आने वाला है। तो मेरे भाई सरफेस एरिया किसका ज़्यादा हो जाएगा, सरफेस एरिया आपका ज़्यादा हो जाएगा। तो बस मैंने आपके सामने क्या दिखा दिया, मैंने आपके सामने ये दिखा दिया कि जो सरफेस एरिया है that is linear greater than branched, linear greater than branched. अच्छा, तो यहाँ से Heat of Combustion क्या बन जाएगा, Heat of Combustion हमारे पास जैसे आप देख सकते हो लीनियर का ज़्यादा है तो लीनियर ग्रेटर देन ब्रांच। बोले कि ठीक है ये तो सिंपल है ना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपके सामने मैंने इतना भयंकर इंपॉर्टेंट डेरिवेशन कर दिया जिसको आप अभी तक याद कर रहे थे, और वो डेरिवेशन क्या है, ठीक है, कि अगर Heat of Combustion ये बन रहा है, अगर Heat of Combustion ये बन रहा है तो stability ऑर्डर क्या बन जाता यहां से, तो stability इसका विपरीत हो जाता, that is branched is more than linear. लो भाई ये भी डिराइव कर दिया, समझ आया कैसे डेरिवेशन किया गया आपके सामने, ठीक है। तो हमने क्या डिराइव कर लिया, stability of branched is greater than linear, stability of branched is greater than linear. इसको एक और तरीका होता है डिराइव करने का, एंट्रोपी वाला, वो हम जब करेंगे तब पहुंचेंगे, ठीक है। पॉज करके लिख लीजिए। नेक्स्ट नंबर जी के ऊपर आइए। फॉर एग्जाम्पल आपके पास ये मॉलिक्यूल दिया गया है, ये दिया गया है, ये दिया गया। अब दो तीन questions साथ में ले लेते हैं, है ना। नंबर एच, फिर आप मैच करिए कि आपका सही आया या नहीं आया, एंड अपने कॉन्फिडेंस है उसको भी इंक्रीज कर। क्वेश्चन वही है, Heat of Combustion आपको कंपेयर करने का है कि जी एच आई फॉर एग्जाम्पल ये दिया गया है, three membered, four membered, five membered. ध्यान से सोच समझ के करिए, ध्यान से सोच के। ओके, डिस्कस कर लेते हैं। अब सबसे पहले हम ऊपर वाले को डिस्कस कर लेते हैं। तो सभी में नंबर ऑफ कार्बन सेम हो रहे हैं, फाइव फाइव फाइव। तो हमने ये सोचना पड़ेगा stability से, stability अभी आपके सामने डिराइव भी किया है वैसे, या तो आप सोच सकते हो सरफेस एरिया से, तो सरफेस एरिया से भी देखोगे तो ये बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। अच्छा, अगर मैं नंबर एच वाले के बारे में बात करूं तो नंबर एच में क्या हो जाएगा, once again number of carbon same है, सेम है ना, हाँ, नौ कार्बन्स, नाइन कार्बन्स, नाइन कार्बन्स। तो कैसे सोचोगे, आईयूपीएसी के द्वारा सोचोगे। इस मॉलिक्यूल में कितनी ब्रांचिंग है, एक ब्रांचिंग है, इस मॉलिक्यूल में दो ब्रांचिंग है, जब आप आईयूपीएसी करोगे ना वन टू ऐसा, तो वन इथाइल टू मिथाइल वैसा। यहाँ पे मेरे भाई तीन ब्रांचिंग है ना, वन थ्री फाइव ट्राई मिथाइल। तो नंबर ऑफ ब्रांचेस अगर बढ़ रहा है तो stability हमारे पास बढ़ रही है, तो Heat of Combustion घट रही है। तो पेज पे डिराइव किया गया आपके सामने। देखो यहाँ पे आइए, six carbons, six carbons, six carbons, तीनों में नंबर ऑफ कार्बन्स हमारे पास सेम है, तो क्या डिफरेंशिएटिंग फैक्टर बन जाएगा? ब्रांचिंग भी सेम है, एक ब्रांच, एक ब्रांच, ब्रांच, stability, stability फाइव मेंबर की ज़्यादा है, इसीलिए जो Heat of Combustion बन जाएगा, जो हमारा पहला क्वेश्चन था उसी के हिसाब से थ्री मेंबर्ड की ज़्यादा बन के आ जाएगी, थ्री मेंबर्ड की ज़्यादा बन के आ जाएगी। पॉज करके लिख लीजिए, पॉज करके लिख लीजिए इसको। ओके भाई साहब, करिए ट्राई नंबर जे वाले को, करिए ट्राई भाई साहब नंबर जे वाले को, ध्यान से करना, Heat of Combustion, Combustion compare करना है, करते हैं, देखिए पॉज करके ट्राई करिए, इनमें आपको सीखने को मिलेगा, ठीक है। अच्छा, अगर मैं नंबर जे में इसकी बात करूं तो यहाँ पे हमारे पास नाइन कार्बन्स हैं। अगर हम सेकंड मॉलिक्यूल को यहाँ पे कंसीडर करें तो वहाँ पे भी अपन के पास नाइन कार्बन्स हैं, यहाँ पे नाइन नहीं है, ठीक है, एट कार्बन्स हैं, यहाँ पे नाइन कार्बन्स हैं, यहाँ पे कितने हैं, बारह कार्बन्स हैं। तो ब्रांचिंग देख के मत फंस जाना, ठीक है, सबसे पहले नंबर ऑफ कार्बन्स ही सब कुछ को डोमिनेट करता है। तो उसके हिसाब से अगर मैं Heat of Combustion की बात करूं तो ई बन जाएगा बेस्ट, इज द बेस्ट, ठीक है। एंड जो सी बन जाएगा वो बन जाएगा लास्ट में, सी बन जाएगा लास्ट में। अब अगर मैं बात करता हूं ए बी एंड डी के बारे में, तो वहां पे क्या हो रहा है, एक ब्रांच है, यहाँ पे दो ब्रांच है, यहाँ पे तीन ब्रांच है, बस वही यूज हो रहा है जो आपको बताया गया, इसलिए बन जाएगा ए देन बी देन ओके। आगे चलते हैं नंबर के के ऊपर। नंबर के में अगर हम ध्यान से देखें, भाई वीडियो बना ली, माइक ही <laughs> स्टार्ट नहीं हुआ है, यहाँ से वापस कंटिन्यू करना पड़ेगा। देखिए तो ये वाला था आपके पास दिया गया, ठीक है। अगर हम ध्यान से देखें तो क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे एक डबल बॉन्ड है जिसके पास hyperconjugation है, चार अल्फा, यहाँ पे भी चार अल्फा, यहाँ वाले hyperconjugation में आठ अल्फा, यहाँ पे अपन के पास resonance है, ठीक है। तो अगर मैं stability की पहले बात कर लूं तो stability डी वाले की सबसे ज़्यादा हो जाएगी, ए बी एंड सी में से फिर सी वाले की ज़्यादा हो जाएगी, resonance dominates over hyperconjugation. A and बी में कैसे देखेंगे, ये वाला आपके पास सिस है, ये वाला आपके पास ट्रांस है। तो सिस वर्सेस ट्रांस बताया ना, सिस में दोनों सेम प्लेन में ज़्यादा रिपल्शन, ट्रांस में ऑपोजिट प्लेन में कम रिपल्शन, इसलिए trans is more stable than cis. तो ये बन गया stability ऑर्डर, इसको reverse कर दोगे that is A B C D, तो वो बन के आ जाएगा हमारे पास Heat of Combustion का ऑर्डर। अच्छा, नंबर एल की बात करते हैं तो नंबर एल में बेसिकली मैंने एक एल्केन लिया है, एक एल्कीन लिया है, एक एल्काइन लिया है। नंबर ऑफ कार्बन्स तीनों में अपन के पास सेम है, तो कैसे सोचेंगे? अब देखो अब तो फंस गए अगर ये क्वेश्चन आ गया तो कैसे सोच सकते हैं, ठीक है। वैसे मैंने मार्क कर ही दिया बिकॉज वीडियो पहले ही बन गई थी, ये ऑडियो रिकॉर्ड ही नहीं हुआ था, बैटरी खत्म हो गई थी। ओके, तो अगर हम ध्यान से देखें तो हमें समझ आएगा कि एल्केन की ज़्यादा हो जाएगी एल्कीन से, एल्कीन की ज़्यादा हो जाएगी एल्काइन से। और ऐसा क्यों होगा, इसके पीछे का फंडा क्या है? फंडा बहुत सिंपल है। जाइए पेज नंबर वन के ऊपर। पेज नंबर वन में हमने क्या बताया था कि बेसिकली जब भी हम रिएक्ट करवाते हैं किसी भी हाइड्रोकार्बन को O2 के साथ, तो हमारे पास CO2 एंड वाटर बनता है। तो लॉजिकली समझो, जब बॉन्ड ब्रेकिंग हो रही होगी तो क्या सिंगल बॉन्ड को तोड़ना ज़्यादा आसान है या डबल बॉन्ड को तोड़ना ज़्यादा आसान है या ट्रिपल बॉन्ड को? सिंगल बॉन्ड को तोड़ना ज़्यादा आसान है। तो सिंस सिंगल बॉन्ड को तोड़ना ज़्यादा आसान है तो उसकी रिएक्टिविटी ज़्यादा होगी, वो जल्दी CO2 देगा। अब कुछ लोग यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ दे देते हैं आपको, ठीक है, कि वैल्यूज़ दे दी रट लो, ऐसा ना। वैल्यूज़ क्यों देखनी है? एग्जामिनेशन हॉल में अगर नया क्वेश्चन आया तो आप वैल्यूज़ देख के थोड़ी करोगे सॉल्व, उसको दिमाग लगा के करोगे ना। तो अगर नया क्वेश्चन आता तो आप कैसे सोचते कि भाई सिंगल बॉन्ड को तोड़ना ज़्यादा आसान है तो वो जल्दी रिएक्ट करेगा O2 के साथ, उसी प्रकार से ट्रिपल को तोड़ना ज़्यादा मुश्किल है, ठीक है। पॉज करके लिख लीजिए। नेक्स्ट आइए नंबर एम के ऊपर। नंबर एम इसी के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है जो भी आपको करवाया गया उसी का एप्लीकेशन बेस्ड। तो अगर हम ध्यान से देखें तो एल्केन, एल्कीन, एल्काइन लास्ट वाले में दोनों लिए गए हैं। यहाँ पे हमें दिख जाएगा कि resonance है, तो लास्ट वाला तो मोस्ट स्टेबल हो गया, इसलिए जो Heat of Combustion बनेगा वहां पे मेरे भाई डी एंड में चला जाएगा, डी एंड में चला जाएगा। अब एबीसी में नंबर ऑफ कार्बन सेम है, सब सेम है, बस एल्केन, एल्कीन, एल्काइन है। पिछले पेज पे बताया कौन सा बेटर हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है जो एल्केन है उसको तोड़ना ज़्यादा आसान है, तो A B C and D बन के आ जाएगा Heat of Combustion. अच्छा, नंबर एन इग्नोर्ड क्वेश्चन है ये भयंकर, तो ध्यान से देखिए इसको बिकॉज ये कहीं भी नहीं बताया जाता है। अगर मैं यहाँ पे stability की बात कर लूँ तो हमें ये दिखाई देगा पहली बात कि नंबर ऑफ कार्बन्स चारों में सेम है, ठीक है, ऊपर से ब्रांचिंग भी सेम है, यहाँ पे तीन ब्रांचिंग, तीन ब्रांचिंग, तीन ब्रांचिंग, तीन ब्रांचिंग, हर जगह ब्रांचिंग भी आपके पास सेम है। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि नंबर ऑफ कार्बन्स भी सेम, ब्रांचिंग भी सेम मेरे भाई, तो फिर हमें सोचना पड़ेगा stability से। अच्छा, पहली बात stability डिक्रीज क्यों हो रही होगी? बिकॉज यहाँ पे देखिए रिपल्शन हो रहा है ना, F is equal to K Q one Q two upon R square, तो Q one two E into two E बन रहा है, रिपल्शन हो रहा है, माइनस इंटू माइनस नेट में प्लस बन जाएगा। आया समझ? तो फोर्स आएगा, मतलब, मतलब रिपल्शन होगी तो फोर्स आएगी, फोर्स आएगी मेरे भाई तो पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगी। बस वही फंडा यहाँ पे यूज हो रहा है, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी आ गई तो stability डिक्रीज हो जाएगी। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए इतना भयंकर रिपल्शन हो रहा है सेम प्लेन में, यहाँ पे ये डिफरेंट प्लेन में है, force is inversely proportional to R square, distance बढ़ गया, फोर्स घट जाएगी। यहाँ पे इन दोनों के बीच में मेगा रिपल्शन हो रहा है, यहाँ पे इन सभी में रिपल्शन हो रहा है सेम प्लेन में, लेकिन आर थोड़ा सा बड़ा है। तो stability सबसे ज्यादा किसकी हो जाएगी? देखिए सबसे ज्यादा बी वाले की हो जाएगी, बिकॉज वहां पे कोई भी सेम प्लेन में नहीं है रिपल्शन करने के लिए, मतलब है ये दोनों हैं लेकिन उन दोनों की डिस्टेंस भी ज़्यादा है, ठीक है। मतलब अगर मैं ए एंड सी की बात करूँ, अच्छा उसके बाद कौन सा हो जाएगा? ए एंड सी में तो आपको दिखाई दे रहा है कि सेम प्लेन वाले हैं, लेकिन डी में डिफरेंट है, डी बन जाएगा। D is not the most stable, D is not the most stable, B is the most stable. अच्छा उसके बाद ए एंड सी में कैसे सोचेंगे, वो तो आपको दिख ही रहा है कैसे सोचना है। तो C is more than A. मेरे भाई जो Heat of Combustion का ऑर्डर बन जाएगा इसका inverse, that is A C D and B. लिख लीजिए इसको, लिख लीजिए इसको, आगे समझ कैसे आ रहा है। यहाँ पे इन दोनों के बीच में रिपल्शन हो रहा है, यहाँ पे इन तीनों के बीच में रिपल्शन हो रहा है, लेकिन अभी भी सेम प्लेन में ना, जैसे सिस वाला एग्जाम्पल लिया था, सिस वर्सेस ट्रांस वाला, वही हो रहा है। लिख लीजिए इसको पॉज करके। अब आखिरी क्वेश्चन जो आपके पास Homework रहेगा, एंड इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस भी करेंगे। नंबर ओ, मैंने आपसे पूछा है Heat of Combustion का ऑर्डर, आपको दिया गया है benzyl carbocation, tertiary butyl carbocation. आप बोलेगे कार्बोकटायन क्यों दे रहे हैं भाई, आप कार्बोकटायन कर लीजिए ना, क्या दिक्कत है, आप करने वाले बनो। एंड ये दिया गया है।
Heat of Combustion से अच्छा ये है कि मैं stability पूछूं, ठीक है, stability. इसको आपको Homework करके आना है, लेक्चर अभी ख़त्म नहीं हुआ है, एक और क्वेश्चन मुझे करवाना है, इसको आपको करके आना है। अच्छा, नंबर पी जो हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है। नंबर पी जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें मैं आपसे पूछ रहा हूँ Heat of Combustion कंपेयर करिए for 3 membered, 4 membered, 5 membered, 6 membered. आप बोलोगे भाई साहब ये तो पहला क्वेश्चन है ना, तो देखिए मेरा क्वेश्चन है Heat of Combustion पर CH2 unit. अभी तक हमने जो क्वेश्चंस देखे वो सब पर मोल थे ना, वो सब के सब पर मोल थे। याद आ रहा है, डेफिनेशन ही वहीं से स्टार्ट हुई थी ना, पर मोल का बर्निंग के हिसाब से। लेकिन अब मैंने बोला है पर CH2 unit, तब आंसर क्या बनना चाहिए ये हमसे पूछा गया है। तो मेरे भाई आंसर बन जाएगा ये, बिल्कुल reverse हो जाएगा। अब बोलोगे कैसे, वो बताते पहले एक बार ये दिखा देते हैं। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन हमारे पास था ना, जहाँ मैंने आपको बताया था कि नंबर ऑफ कार्बन डोमिनेटिंग बनता है, तो ये सही बन जाएगा। तो DCBA बन रहा था, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट हम पर मोल बात करते हैं बिकॉज एंथैल्पी ऑफ कंबशन या Heat of Combustion डिराइव ही वहीं से होता है। लेकिन जब मैं पर CH2 यूनिट की बात करूं तो मतलब मैं एक CH2 की बात कर रहा हूं, मतलब एक CH2, एक CH2, एक CH2। समझ आ रहा है नहीं आ रहा मैं क्या बोलना चाहता हूँ? जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, समझिए, ये है 3 मेंबर्ड, ये है 5 मेंबर्ड। एक CH2 के ऊपर फोकस करो, ये CH2 है एंड ये CH2। इन दोनों में से ज़्यादा अनस्टेबल CH2 कौन सा होगा? अगर मैं आइसोलेट करके देखूं तो ये वाला CH2 अनस्टेबल होगा ना, बिकॉज बेंडिंग बेंडिंग सब आपको दिखाया है। ये वाला ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। तो जो ज़्यादा स्टेबल होगा वो जनरली हमारे पास कम रिएक्टिव हो जाएगा, ठीक है। ये अनस्टेबल है पर CH2 है, तो ये सब के सब में अगर मैं रिएक्टिविटी की बात करूं तो 3 वाले की रिएक्टिविटी ज़्यादा होगी 4 वाले से, 5 वाले से, 6 वाले से। तो जब मैं पर CH2 बात करूंगा तब आपके पास ये बन के आ जाएगा, ठीक है। जैसे इसको मैं ऐसे एग्जांपल लेके बताता हूँ। फॉर एग्जांपल लेट मी से 1 किलो एप्पल है, उसका प्राइस लेट मी से 100 है, थोड़ा ऐसे एग्जांपल से समझा। एंड 1 किलो ऑरेंज है, या एक मोल, किलो मतलब मैं यहाँ पे मोल लेना चाह रहा हूँ समझाने के लिए, वो मैं बोल देता हूँ मेरे भाई दो सौ रुपये है, ठीक है। मुझे नहीं पता एक्चुअल रेट्स क्या हैं, ठीक है, टमाटर शायद हो सकता है ये ऑरेंज की जगह। ओके, तो एप्पल एंड ऑरेंज के ये रेट्स मैं मान रहा हूँ। तो हमें दिखाई दे रहा है कि पर किलो के हिसाब से भाई साहब ऑरेंज महँगा है, मतलब पर मोल के हिसाब से जो अभी तक हम कर रहे थे ऑरेंज महँगा है। मैंने बोला कि एक किलो एप्पल में फॉर एग्जाम्पल मेरे पास दस एप्पल्स आ गए, दस एप्पल्स आ गए, एंड एक किलो ऑरेंज में फॉर एग्जाम्पल मेरे पास पाँच ऑरेंज आ गए। तो ज़रूरी थोड़ी कि क्वांटिटी सेम हो, है ना। तो दस एप्पल, एप्पल चालीस ऑरेंज आ गए, तो दस एप्पल का पर एप्पल रेट क्या हो जाएगा, मतलब पर सी एच टू भाव क्या हो जाएगा उसका, वो हो जाएगा दस रुपये, एंड यहाँ पे क्या हो जाएगा पाँच रुपये। अब आया समझ या नहीं आया? तो तब अगर मैं पर सी एच टू के हिसाब से बात करूँ तब एप्पल ज़्यादा बेटर हो जाएगा ऑरेंज से, लेकिन अगर मैं पर मोल के हिसाब से बात करूँ तो दो सौ सौ से बड़ा है, इसलिए ये बन गया, ठीक है। वही चीज़ की गई है नंबर पी क्वेश्चन में। ओके, नंबर ओ वाला Homework करके आइए, कमेंट सेक्शन में आंसर लिखिए इसका कि इन तीनों में से ज़्यादा स्टेबल कौन सा हो जाएगा, ए बी एंड सी। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक कर दीजिए प्लीज़, बहुत मेहनत लगती है भाई। सब्सक्राइब कर देना चैनल को, कमेंट कर दीजिए अपने रिव्यूज़। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।